सोने में निवेश है बैस्ट या नहीं? हलो दोस्तों, मैं अधिती स्वाकत करती हूँ आप सभी का आप देख रहे हैं पगारबुक यूट्यूब चानल भारत में सोना निवेश के तौर पर खासा प्रचलित है और माने तो भारतिय सोने के प्रती काफी हद तक भावनात्मक लगाव भी रखते हैं आप सोने की लोग प्रियता का अंदाजा इस बात से लगा सकते हैं कि भारत फिश्व में सबसे ज्यादा गोल्ड कंस्यूम करने वाला देश है और पिछले कुछ एक सालों में गोल्ड ने सेंसेक्स के कमपारिटिवली रिटर्न्स भी काफी अच्छे दिये हैं तो फिर नुकसान किस बात का? दोस्तो जिस तरीके से नक्ती या बैंक की एफटी या दूसरे आसेट्स को आप निवेश के लिए चुनते हैं गोल्ड फी निवेश के लिए एक अच्छा ऑप्शन माना जाता है एक्सपोर्ट्स की राए में ये बहुत बढ़िया ऑप्शन है तेकिन जरूरी ये है कि आप इसको किस तरीके से करें ताकि कम से कम रिस्क और जाद से जादा रिटर्न्स भाएं गोल्ड इंवेस्मेंट की बारी क्यों को समझने से पहले ये समझना जरूरी है कि सोना किस तरहां का निवेश है जी हां गोल्ड एक कमोडिटी है मतलब कि इसके अंदर कोई income producing asset नहीं है जैसे कि आप अगर उधारन के तौर पर property में निवेश करते है तो ये asset आपको rent के तौर पर regular income प्रदान करता है तो फिर क्या वज़ा है कि सोने की value उपर जाती है और इसको निवेश के तौर पर लोगफ्रियता हासल है इसका जवाब है demand और supply सोने की demand continuous बनी ही रहती है और हम इसको खरीते ही रहते हैं इसी वज़े से gold का price उपर जाता है लेकिन यही अगर आप gold jewelry को निवेश के तौर पर चुनते हैं तो यहाँ आपका नुफसान है gold jewelry consumption use case के अंदर आ जाता है ना कि investment के इस चीज़ को आप ऐसे समझे सोने के गहने खरीते वक्त आपको making charges देने होते हैं जो बाद में बेशते वक्त घट जाते हैं इसके साथ storage की problem होती है और impurities की भी जब आप चूल्डी खरीते हैं तो यह 22 karat से ज्यादा में नहीं बनती बाकि इसमें impurities मिलाई जाती है इस वज़े से ये एक गलत तरीका है सोने में निवेश करने का आप physical gold खरीतें लेकिन bullions और coins के तौर पर जो 24 karat में बने होते हैं हलाकि storage की समस्या यहां भी है इसी वज़े से digital gold का option आजकल available है दूसरे तरीके से आप gold ETF यानि Exchange Trade Fund Sovereign Gold Bond या फिर gold mutual fund में invest कर सकते हैं gold ETF बिलकुल mutual fund की तरहां काम करता है यह public से पैसा collect करता है और फिर उस पैसी को gold के अंदर physical form में खुद invest करता है फिर इस fund की एक value लग जाती है और आप उस fund के अंदर invest करते हैं ETF में invest करने के लिए आपके पास DMAT account होना ज़रूरी है अगला option है gold mutual fund यह different ETFs के अंदर invest करता है आप sovereign gold bond में भी invest कर सकते हैं जो की RBI के थूँ issue किया जाता है यहां आपको 2.5 से 3% तक return भी मिलता है जो इस product को unique बनाता है हाला कि gold के इन different options में invest करने से पहले आप expense cost जरूर जाने और समझे क्योंकि आपका return इनी costs पर निर्भर करता है physical और digital gold में आपको GST पे करना पड़ता है यहां आपको storage और transaction charges भी देने होते हैं gold ETF, SGB और gold MF में आपको ये additional cost नहीं देना होता gold mutual fund में ये 2% तक बढ़ जाता है और अगर आप एक साल से पहले अपना पैसा निकालते हैं तो exit load भी देना पड़ता है तो जैसा हमने आपको पहले ही बताया है कि हर investment के अपने pros and cons है आप अपना investment option चूज करने से पहले एक बार ये cost जरूर calculate करें आजकल बहुत सारे apps हैं जहां आपको ये जानकारी मिल सकती है जैसे कि paytm, phone pay, augment यहां आप ध्यान रखे कि gold को आप risk free कैसे खरीदे ताकि future में जब भी आपको जरूरत हो तो आपको ये बगेर नुकसान पहुचाए काम आए इसके रहे आप investment से पहले return का historical graph जरूर देखे और फिरताए करें अगर आप पगार वुग चैनल पे नए हैं तो subscribe करना नहीं भूलें subscribe करते वक्त bell icon प्रेस करें ताकि आपको लीजिस वीडियोस की जानकारी लगातार मिलती रहे नमस्कार